आज हम बनाएंगे हरे फ्रेश मटर की सब्जी। इसके लिए हमने लिए हैं ये फ्रेश मटर एक कटोरी, एक छोटा प्याज बारीक कटा हुआ, दो चम्मच हरा धनिया काटकर, आधा टमाटर बारीक कटा हुआ, दो चम्मच दो चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट, आधा चम्मच जीरा, स्वादानुसार नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर। अब हम बनाएंगे झटपट मटर की सब्जी। गैस ऑन करके पैन को गैस पर रख दिया है। अब इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया है। गैस की फ्लेम लो कर देंगे। अब इसमें डालेंगे जीरा। अब इसमें डालेंगे प्याज। धीमी आंच पर प्याज को थोड़ा सुनहरा होने तक पकने देंगे। प्याज सुनहरे हो गए हैं। अब इसमें डालेंगे अदरक लहसुन पेस्ट। सबको अच्छे से हिलाएंगे और आधा मिनट धीमी आंच पर पकने देंगे। अब इसमें नमक, हल्दी, मिर्च पाउडर डालेंगे और धीमी आंच पर तीस सेकेंड पकने देंगे। अब इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर थोड़े सॉफ्ट होने तक पकने देंगे। अब तुरंत इसमें डालेंगे मटर के दाने। सबको अच्छे से हिला लेंगे। पैन के ऊपर ढक्कन रख देंगे और धीमी आंच पर पाँच से सात मिनट तक मटर की सब्जी पकाएंगे।
पाँच मिनट हो गए हैं, ढक्कन निकाल लिया है। अब इसमें जितने मटर दाने लिए थे उतना गर्म पानी डालेंगे। ऊपर से हरा धनिया डालेंगे। और मीडियम गैस पर सब्जी को सात से आठ मिनट पकाएंगे। सब्जी थोड़ी सी प्लेट से ढक देंगे। सात आठ मिनट हो गए हैं, हमारी मटर की सब्जी तैयार है। गैस बंद कर दिया है। ये झटपट तैयार हो गई हमारी मटर की सब्जी। दोस्तों, आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में जो बेल आइकॉन है उसे क्लिक करो। प्लीज़ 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 दोस्तों, ये मटर की सब्ज़ी आप राइस रोटी के साथ खा सकते हो।